अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन लबाना मत भूला उसने इलाके की हर एक चीज पर नज़ा रखता है और उसे कोई गंदगी नहीं पसंद, ना तो उसे दूसरे लोग पसंद है और ना ही लोगों को वो पसंद है। 43 साल तक एक ही कमपनी में काम करने के बाद उस कमपनी के मालिक उसे रेटायर्मेंट के लिए कहने लगे और ना चाहते हुए भी ओवे को मानना पड़ा। ओवे पहले ही डिप्रेशन में जिन्दगी जी रहा था और नौकरी हाथ से जाने के बाद उसके लिए जीने का मकसद नहीं रहा इसलिए सोनिया के बारे में सोचते हुए उसने अपनी जान देने की कोशिश की पर तभी वहा कुछ नए लोग रहने आ गए और ओवे को उन्हे से जान देने की कोशिश की पर इस बार उनके बच्चों की वजह से उसे रुकना पड़ा वो इलाका जिसे ओवे हर रोज परफेक्ट रखने की कोशिश करता था अब बदलने लगा और वो इससे परेशान हो गया उसी इलाके में रहने वाला आदमी रूने ओवे का दोस्त ह पर आलेसस होने के बाद रूने का खयाल उसकी पतनी अनीता रखने लगी अगले दिन सोनिया से बात करने के बाद ओवे ने फिर से अपनी जान देने की कोशिश की पर इस बार भी उसके घर के दरवाजे पर कोई आ गया उससे मिलने फिर से परवा ने अपने परिवार के सा और पैटरिक ने कहा कि उसे किसी काम के लिए उसकी सीडियों की जरूरत है ओवे ने उनकी मदद तो की पर वो किसी से बात नहीं करना चाहता था। उसने फिर से अपनी जान देने की कोशिश की इस बार उसकी आखों के सामने उसकी पूरी जिन्दगी आ गई ओवे जब छोटा था तभी उसकी माँ की मौत हो गई थी और उस दिन के बाद उसके पिता बदल गए वो ज्यादा बाते नहीं करते थे पर एक रात उन्होंने जिसके बाद उन्होंने पहली बार ओवे को गले से लगा है ओवे अपने पिता के काम में उनकी मदद करने लगा और एक दिन उसे ट्रेन में एक पर्स मिला जिसे वहा काम कर रहा आदमी अपने साथ ले जाना चाहता था जब ओवे ने पर्स देने से इंकार किया तो वो पिता जैसा बनने का फैसला कर लिया। उसने रेलवे की एक्जाम दी और वो पास हुआ। इस बात की खुशी में उसके पिता हर किसी को ये खबर सुनाने लगे। और तब ही एक ट्रेन से टकराने पर उनकी मौत हो गई। ओवे को सबसे ज्यादा चिड महात नाम की एक लड़की से थी जिसका कुट्ता हमेशा ओवे के घर के पास पेशाब किया करता था। उसे एक आवारा बिल्ली से भी चिड थी जो उसकी बात नहीं सुनती थी पर एक दिन उसने उसी बिल्ली को खाना देने के बारे में परवाने का दिया हुआ खाना आखिरकार खुद खा लिया और अनीता की भी मदद करने की कोशिश की पर उसका मकसद रूने से बात करना था। उसने रूने को बताया कि वो अपनी जान देने वाला है। ये सुनकर रूने उसे रोकने की कोशिश करने लगा पर वो ऐसा कर न और नौकरी के पहले ही दिन उसे उस आदमी टॉम ने परिशान किया जिसने उसे बच्पन में परिशान किया था। उस वक्त ओवे ने फैसला किया कि वो एक डरा हुआ आदमी बनकर नहीं जियेगा। पर वो आग फैल कर ओवे के घर तक पहुच गई और जान बूच कर काउंसल के लोगों ने वो आग नहीं बुझाई। उस रात ओवे ने अपना घर खो दिया और सिर्फ अपने पिता की घड़ी लेकर वो रेलवे कमपनी में आ गया जहाँ एक ट्रेन को ही उसने अपना घर ब पर तीन हफतों तक जब उसे सुनिया नहीं मिली तो वो अपनी उमीद खोने लगा था पर तीन हफतों बाद आखिरकार सुनिया उसके सामने आई और ओवे की फीलिंग समझ कर सुनिया ने उसे डेट पर चलने के लिए कहा वो दोनों एक रात किसी रेस्टरांट में मिले औ और तब सुनिया समझ गई कि ओवे दूसरे लोगों से अलग है ओवे उस वक्त सुनिया से गाडियों के बारे में बाते करने लगा और उसे पता चला कि जो कुछ उसके पिता ने उसे सिखाया था वही बाते सुनिया को भी उसके पिता ने सिखाई थी ओवे को लगने लगा कि सोनिया उसकी जिन्दगी और काम के बारे में जान कर उससे दूर चली जाएगी पर सोनिया ने ऐसा नहीं किया वो दोनों साथ रहने लगे और सोनिया के कहने पर अपनी पढ़ाई पूरी करके ओवे एक एंजीनियर बन गया जल्दी उन दोनों ने शादी करने का फैसला भी कर लिया ओवे की जान देनी की कोशिश फिर से नाकाम्याब हुई क्योंकि परवाने फिर से उसके गराज के बहार आ गई उसने बताया कि पैट्रिक सीडियो से गिर गया था और वो चाहती थी कि ओवे उसे और उसके बच्चों को हॉस्पिटल ले जाए जहाँ पैट्रिक को रखा गया है ओवे ऐसा करने के लिए मान गया और फिर उसे परवाने की बेटियों का अकेला ख्याल रखना पड़ गया वो सफीदा और नाजनीन को संभालने लगा और उसे भी उन्हें संभालते हुए खुशी मिलने लगी उन बच्चों के पास बेपो नाम का एक क्लाउन आया जिसने ओवे से उसका काम चीन लिया ओवे उससे भी लड़ने लगा और इसी की वज़य से उसे हॉस्पिटल से बाहर भेज दिया गया सफीदा और नाजनीन ओवे के करीब आ गये थे और ओवे अब बदलने लगा था अगली सुबह वो घर से दूर गया और ट्रेन के आगे कूदने के बारे में सोचने लगा पर तब ही एक आदमी रेलवे ट्रैक पर गिर गया और ओवे ने देखा कि कोई उसकी मदद नहीं कर रहा ओवे ने उस आदमी को बचा लिया और एक बार के लिए पट्रियों पर रुखने के बारे में सोचकर वो वापस प्लाटफॉर्म पर आ गया घर लोटकर परवाने ने उसे नाजनीन की बनाई एक ड्रॉइंग दी और कहा कि अब वो उनके परिवार का हिस्सा बन चुका है परवाने को वही आवारा बिल्ली घायल हालत में मिली और गुसे में उसने ओवे से बिल्ली की मदद करने के लिए कहा ओवे को ना चाहते हुए भी बिल्ली को अपने घर में लेना पड़ा इलाके में रहने वाला लड़का जिमी भी उनकी मदद करने आया पर उस बिल्ली की जिम्मेदारी अब ओवे को ही लेनी पड़ी ओवे ने जितना सोचा था मरना उतना आसान नहीं और अब सोनिया के अलावा वो बिल्ली भी उसकी जिन्दगी का हिस्सा बन चुकी थी ओवे को बच्चे पसंतो थे पर वो हमेशा इस डर में जीता रहा कि वो अच्छा पिता नहीं बन पाएगा इसी डर की वज़े से उसके और सोनिया के कभी बच्चे नहीं हुए कुछ दिनों बाद पैटरिक घर लोट कर आया और उस दिन ओवे परवाने के पास गया परवाने चाहती थी कि ओवे उसे गाड़ी चलाना सिखाए और ओवे ने उसकी ख्वाइश पूरी की ओवे ने जितना सोचा था गाड़ी सिखाना उतना आसान नहीं था पर वो अपने इस काम के बीच किसी को आने नहीं दे रहा था धीरे धीरे परवाने और उसकी दोस्ती होने लगी और ओवे ने उसे अपनी जिन्दगी के बारे में बताना शुरू किया उसने रूने और अपनी दोस्ती के बारे में बताया और सब कुछ बताते हुए वो भी अपने अतीत को याद करने लगा। रूने और ओवे दोनों उसी इलाकिय में मिले थे और काफी हद तक एक दूसरे की तरह थे। दोनों ही नियम और कानून को सीरियसली लेते थे पर फिर ओवे को पता चला कि रूने और उसकी गाड़ियों की पसंद एक दूसरे से पूरी तरह अलग है। सालों तक उन्होंने इस बात को इग्नोर तो किया पर वो दोनों धीरे धीरे गाड़ियों की ही वज़य से एक दूसरे से दूर होने लगे। सालों बाद जब रूने का बेटा अमेरिका गया तो ओवे ने अपनी इस दुश्मनी को खत्म करने के बारे में सूचा पर फिर रूने ने उसे अपनी नई गाड़ी दिखाई और तब उनकी दोस्ती हमेशा के लिए तूट गई। उस रात परवाने ने ओवे से कहा कि उसे उनकी बेटियों के साथ रहना होगा। ओवे तो उसके इरादे समझ नहीं पाया पर पैटरिक समझ गया कि वो सिर्फ ओवे को खुश रखना चाहती है। गर लोटकर पैटरिक ने देखा कि उनके घर की साफ सफाई की गई है और ओवे बच्चों को अपने परिवार की ही तरह प्यार देने लगा है। इतना ही नहीं वो अब अपनी बिल्ली को भी प्यार देने लगा था। गे हैं तो वो उससे अजीब से सवाल पूछने लगा। उसके सवालों को सुनकर परवाने उसे वहाँ से निकाल कर वापस अपने घर ले आई। ठीक उस वक्त लेना नाम की एक औरत ओवे के पास आई। लेना एक जर्नलिस्ट थी जो स्टेशन पर उस वक्त मौजूद थी जिस वक्त ओवे ने उस आदमी की जान बचाई। वो ओवे का इंटर्व्यू लेना चाहती थी पर उसने लेना को गराज में बंद कर दिया और परवाने ने आकर उसे बाहर निकाला। परवाने और ओवे इसी बात को लेकर हसने लगे और तब पहली बार परवाने ने ओवे को हसते हुए देखा, कुछ वक्त बाद वहाँ लोकल काउंसल के लोग आए और उन्हें ओवे इलाके में आने से रोकने लगा, उनमें से एक आदमी जिसे ओवे वाइट शर्ट कहता है, ओवे से बहस करने लगा और कहने लगा कि चाहे जो हो जाए वो रूने को अपने साथ ले जाएगा, उसकी बत्तमीजी से ओवे परेशान हो गया, क्योंकि वो ना तो अपने पुराने घर के लिए वाइट शर्ट से लड़ पाया और ना ही आज लड़ पा रहा है, इसी परे फिर से दरवाजे पर कोई आ गया, एडरियन और मिरसाद ओवे से मिलने आये थे, क्योंकि मिरसाद को गЕ होनी की वज़य से उसके घर से निकाल दिया गया था, एडरियन का कहना था कि सोनिया हमेशा दूसरों की मदद करती थी, इसलिए ओवे को भी मिरसाद की मदद करनी हो ये बात सुनकर ओवे ने उसे घर में बुला लिया, अगली सुबह उसने मिरसाद को घर संभालते हूए देखा, और धीरे धीरे उसे मिरसाद भी पसंद आने लगा, हर रोज की तरहा ओवे सैर पर निकला, और मिरसाद के साथ-साथ जिमी भी ओवे के साथ वक्त बिताने लग ये सुनकर ओवे को बुरा लगा और सोनिया से इस बारे में बात करके ओवे अनीता के पास गया और उसने ठान लिया कि वो वाइट शर्ट से लड़ेगा और रूने को अपने घर से दूर नहीं जाने देगा इस लड़ाई में उसकी मदद परवाने कर रही थी और उसी की वज जैसे ओवे को हिम्मत मिली ओवे हमेशा से हर लड़ाई अकेला लड़ना चाहता था मगर परवाने ने उससे समझाया कि कोई भी इंसान अकेले कोई भी लड़ाई नहीं जीत सकता इसलिए उसे दूसरों से मदद मांगने में हिचकचाना नहीं चाहिए ओवे ने तब उसे पताया कि सोनिया हमेशा से एक vacation पर जाना चाहती थी। वो दोनों Spain गए और दोनों ही बहाँ जाकर बहुत खुश थे। vacation खत्म हुआ और घर लोटते हुए वो दोनों बस से सफर कर रहे थे। अपने बच्चे के आने की खुशी में वो दोनों एक बहतर जिन्दगी के सपने देखने लगे थे। पर जब ओवे बाथरूम में गया तब बस का accident हुआ और उन दोनों के सारे सपने तूट गए। accident से कुछ लोगों की मौत हो गई। ओवे और सोनिया जिन्दा तो बच गए पर सोनिया ने अपने बच्चे और अपने दोनों पैरों को खो दिया। उस दर्द में भी ओवे ने हिम्मत नहीं हारी और सोनिया के साथ फिर से जिन्दगी सुधारने की कोशिश करने लगा। सोनिया टीचर नहीं बन पाई क्योंकि कोई भी स्कूल वीलचेर पर जीने वाले इंसान को स्कूल में नहीं रखना चाहता था। फिर भी ओवे ने हर कोशिश की पर आखिर कार वो हिम्मत हार गया। सोनिया ने फिर से उसे भेतर महसूस कराया और फिर से हिम्मत मिलने पर एक रात उसने वो किया जो कोई और नहीं कर पाया। सोनिया को ओवे की वज़े से नौकरी मिल गई और सोनिया एक ऐसी टीचर बन गई जिसने बच्चों को सही रास्ता दिखाना शुरू किया। उसने हजारों बच्चों की जिंदगिया सुधारी और इसलिए हर कोई उससे प्यार करता है। छे महीने पहले कैंसर से उसकी मौत हुई और ओवे उसके पास जाने की कोशिश में लग गया। अगली सुबह वाइट शर्ट रूने को लेने आया। अनीता उसे रोकने की कोशिश करने लगी और तब वाइट शर्ट के सामने जर्नलिस्ट लेना आई जिसने बताया कि इंस्टिटूशन के लोग खुद कर्ज में डूबे हैं इसलिए वो किसी मरीज को नहीं संभाल सकते। ओवे ने लेना और इलाके के लोगों की मदद से वाइट शर्ट को हरा दिया और अपने दोस रूने को उसने अपनी जीत के बारे में बताया। रूने भी इस जीत से बहुत खुश हुआ और अब ओवे अपनी जिन्दगी एक बहतर तरीके से जीनने लगा पर फिर एक दिन पहलते हुए ओवे को हार्ट अटाइक आया। उस बेटे को तौफे में ओवे का बनाया पालना मिला। ओवे ने उस परिवार को और भी तौफे दिये और अपना हर दिन खुशी से बिताने लगा। कुछ महीनों बाद परवाने ने देखा कि सुबह के आट बजने के बावजूत ओवे के घर के बाहर सफाई नहीं हुई है। ये बात उसे अजीब लगी और वो ओवे के पास गई। आखिरकार ओवे की मौत हुई पर कुछ दिनों पहले उसने एक चिट्थी लिखी थी जिसमें उसने बताया था कि वो जान देने की कोशिश नहीं करने वाला पर उसे पता था कि उसकी मौत करीब है। चिट्थी में उसने परवाने से कहा कि अब उसे इलाके और बिल्ली की देख भाल करनी होगी। हर कोई ओवे के जाने से दुखी था पर अंत में ओवे की आखे उसी ट्रेन में खुली जहाँ वो पहली बार सोनिया से मिला था और उसी ट्रेन में सोनिया उसका इंतिजार कर तो इस वीडियो को लाइक शेर और इस वीडियो पर कॉमेंट ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूला